नमस्कार, स्वागत है आपका Jan Sandesh Times में। मैं हूं किरण। हरियाणा की फेमस डांसर sapna chaudhary के फैंस देश से लेकर विदेश तक मौजूद हैं। सपना की एक अदा लाखों फैंस के दिलों को छू जाती है, लेकिन इस बार सपना ने ऐसा कारनामा कर दिया है जिस वजह से सपना के खिलाफ अरेस्ट वारंट जारी हो चुका है। दरअसल खबरों की माने तो additional chief judicial magistrate Shantanu Tyagi ने lucknow के एक मामले में sapna chaudhary के खिलाफ ये वारंट जारी किया है। डांसर और सिंगर सपना की एक शिकायत पर lucknow कोर्ट में ये एक्शन लिया गया है और इस मामले की अगली सुनवाई तक पुलिस को एक्शन लेने के लिए कहा गया है। इसी के साथ मजिस्ट्रेट शांतनु त्यागी ने इस वारंट को जारी करते हुए कहा है कि मामले की अगली सुनवाई 22 नवंबर को होगी। कोर्ट के आदेश के बाद पुलिस सपना को गिरफ्तार करके कोर्ट में पेश करेगी। वहीं इस मामले में एफआईआर दर्ज होने के बाद खुद सपना ने शिकायत को खारिज करने के लिए अर्जी दी थी। आपको बता दें कि तीन साल पहले यानी 2018 में sapna chaudhary के खिलाफ 14 अक्टूबर को आशियाना पुलिस स्टेशन में ये शिकायत दर्ज की गई थी। उन्होंने आरोप लगाया था कि 13 अक्टूबर को lucknow के स्मृति उपवन में दोपहर तीन बजे से रात 10 बजे तक का शो ऑर्गेनाइज किया गया था, लेकिन इस शो में सपना नहीं पहुंची। फिलहाल सपना के अलावा इस कार्यक्रम में जुनैद अहमद, नवीन शर्मा, इवाद अली, अमित पांडे और रत्नाकर उपाध्याय जैसे नाम भी शामिल हैं। इस शो के लिए दर्शकों ने तीन सौ रुपए के टिकट खरीदे थे। इतना ही नहीं, सपना की एक झलक पाने के लिए हजारों फैंस इस शो में पहुंचे थे, लेकिन sapna chaudhary रात दस बजे तक नहीं पहुंची, जिसके बाद लोगों ने वहां जमकर हंगामा भी किया। इसके बाद उन्होंने अपने पैसे वापस मांगे, जिनको पैसे वापस नहीं किए गए। कोर्ट ने चार सितंबर 2021 को इस मामले में sapna chaudhary की डिस्चार्ज अर्जी खारिज कर दी थी। अब सपना समेत अन्य सभी आरोपियों पर मामला तय करने का आरोप भी लगाया गया है। अपने शहर की तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहिए Jan Sandesh Times के साथ।